हेलो एवरीवन, आज बनाएंगे बहुत ही हेल्दी, मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी और healthy mayonnaise. Mean zero oil mayonnaise बनाने वाले हैं आज हम, और वो भी फ्लेवरफुल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो ऑयल फ्री मायो बनाने के लिए सबसे पहले एक ब्लेंडिंग जार में डालेंगे 100 ग्राम पनीर। इसी के साथ डालेंगे 30 काजू, जिसे मैंने आधा घंटा पहले गुनगुने पानी में भिगोकर सोक कर दिया था। सोक करके काजू डालने से पेस्ट बनाना बहुत इजी होगा और बहुत ही स्मूथ पेस्ट बनेगा। इसी के साथ इसे फ्लेवरफुल बनाने के लिए डालेंगे 1 teaspoon Chilli flakes यानी कुटी हुई लाल मिर्च, 5 से 7 दाने काली मिर्च के, 3 लहसुन की कलियाँ, 1 टीस्पून Oregano और एक स्मॉल साइज़ के नींबू का रस यानी 1 टेबलस्पून। और इसे स्मूथ पीसने के लिए इसमें डालेंगे 1/3 cup दूध। दूध नॉर्मल टेम्परेचर पर या फिर ठंडा कोई सा भी चलेगा। बस अब इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे स्मूथ होने तक। इसमें मैं पहले नमक डालना भूल गई थी, तो मैं इसमें 3-4 टीस्पून या टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रही हूँ। तो एक बार और इसे ब्लेंड कर लेंगे ताकि नमक भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। लेकिन आप नमक सारी चीज़ों के साथ ही डाल दें ताकि आपको ये दोबारा ना करना पड़े। तो बस अब आप इसका टेक्सचर, थिकनेस और स्मूथनेस देख सकते हैं। इसे आप एज अ Dip खाएं, सैंडविच या रोल पर लगाकर खाएं या ऐसे ही सिंपल ब्रेड पर लगाकर खाएं, क्योंकि ये इतना फ्लेवरफुल है कि इसे आप सिंपल ब्रेड पर लगाकर भी खाएंगे तो भी ये बहुत टेस्टी लगेगा, क्योंकि इसमें Chilli flakes, Oregano और लहसुन का फ्लेवर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है जो इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ा देता है। आप इसे जब किसी रोल या फिर सैंडविच में लगा के खाएंगे तो इसमें आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आप ये mayonnaise लगाएं और वही अपने आप में काफ़ी होगा। इसे आप फ्रिज में रखकर 2 दिन तक यूज़ कर सकते हैं। ये फ्रिज में रखकर भी काफ़ी थिक हो जाता है, तो आप इसे फ्रेश बनाएं और फ्रेश खाएं। ये मार्केट के mayonnaise से काफ़ी हेल्दी है और ऑयल फ्री भी है। तो आप भी ट्राई करें और ख़ुद भी हेल्दी रहें और अपनों को भी हेल्दी रखें। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप इसे बनाएं और एंजॉय करें।